नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मैं हूं रविकांत। बिहार के अभ्यर्थियों के लिए लगातार आते रहता हूं और छात्र आंदोलन करते हैं दिलीप जी, लगातार मुद्दों के साथ आते रहते हैं। अभी BSSC को लेकर जो दो दिनों पहले धरना प्रदर्शन और आंदोलन था, उसके बारे में पूछेंगे कि क्या कुछ वहां चल रहा है और आप लोगों की मुख्य मांगें क्या थी। उस वक्त इतनी भीड़ भड़का था, पूछने में नहीं बना और हमें भी काम था तो दूसरे जगह जाना पड़ा। इसीलिए मैं अभी दिलीप जी से पूछूंगा कि आप लोगों की मुख्य मांगें जो उस दिन थी, कई बातें बताई है, अभी जरा हमें संक्षेप में।
देखिए, BSSC प्रथम इंटर स्तरीय बहाली जो 2014 में वैकेंसी आई थी, वो सात साल के बाद भी अभी तक पूरी नहीं हुई है और इसकी सारी प्रक्रिया लगभग पूरी हो चुकी है, लेकिन काउंसलिंग करवाना है और फाइनल रिजल्ट देना है, उसमें विलंब किया जा रहा है अब। और यही वजह है कि परीक्षार्थी काफ़ी तनावग्रस्त अब हो गए हैं। तो परीक्षार्थियों की मांग है कि काउंसलिंग के लिए रैंक लिस्ट जल्द जारी किया जाए। और पहले से जो डेट निर्धारित था तेईस सितंबर के आंदोलन का, तो उस समय मांग थी कि काउंसलिंग का डेट घोषित किया जाए जल्द से जल्द, लेकिन काउंसलिंग का डेट BSSC ने आंदोलन के दबाव में आके उन्नीस सितंबर को ही घोषित कर दिया। तो इसीलिए तेईस सितंबर के आंदोलन का फिर हम लोग का डिमांड जो है वो हो गया कि रैंक लिस्ट जारी किया जाए और उसके बाद फर्जीवाड़ा इसमें रोका जाए और जितने भी फर्जी अभ्यर्थी हैं उसको बाहर किया जाए, किसी तरह से बैकडोर एंट्री ना हो और इस बहाली को जल्द पूरा किया जाए। तो यही इसी डिमांड को लेकर हम लोग का आंदोलन तेईस सितंबर को जो गर्दनी बाग में हुआ, और उसका एक मकसद ये भी था कि इस मुद्दे को नेशनल स्तर पर उठाना, सभी पार्टियों नेताओं के संज्ञान में लाना, जिसमें कि हम लोग सफल रहे। सभी नेशनल चैनलों पे इसकी खबर चलाई गई और सभी अखबारों में ये खबर छपी। उसके बाद सभी पॉलिटिकल पार्टी नेताओं के संज्ञान में ये आ चुका है और सरकार पे काफ़ी दबाव भी बना है और आयोग पे भी दबाव बना है। आप देखिए कि उसी दिन, आंदोलन के दिन ही देर शाम BSSC के सचिव का बयान आता है, जो कि अगले दिन अखबार में छपी थी दैनिक जागरण में, कि जल्द ही एक कमेटी बिठा के फर्जी, जो फर्जी वाली बात है उस पर जांच बिठाई जाएगी और हर हाल में हम नवंबर प्रथम सप्ताह में काउंसलिंग शुरू करेंगे, जैसा कि नोटिस उन्होंने उन्नीस सितंबर को जारी किया था, तो उस पर हम कायम रहेंगे। तो हम लोग भी ये चाहते हैं कि जैसा भी BSSC ने कहा है उस पर वो कायम रहे, नवंबर प्रथम सप्ताह में हर हाल में काउंसलिंग शुरू हो जाए। अगर ऐसा नहीं होता है कि काउंसलिंग शुरू नहीं होती है तो फिर हम लोग को आमरण अनशन करना पड़ेगा, जिसकी घोषणा हमने उसी दिन कर दिया था तेईस सितंबर को ही गर्दनी बाग में ही। तो BSSC को अब करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये बहाली सात साल
कितने कितने अभ्यर्थी अब बचे हैं, क्योंकि जो फाइनल राउंड में आते आते तो तेरह हज़ार, अभी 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 लगभग टाइपिंग के लिए लगभग पचास हज़ार अभ्यर्थी का वहाँ पे।
सारा जो अभी स्टूडेंट्स हैं वो बावन हज़ार कुछ है, बावन हज़ार कुछ परीक्षार्थी हैं जो काउंसलिंग का इंतज़ार कर रहे हैं। और अभी बारह सौ अठारह नए लोगों को पीटी पास किया गया है, तो ये तो अलग मामला हो गया, लेकिन बावन हज़ार कुछ स्टूडेंट्स हैं जो काउंसलिंग का इंतज़ार कर रहे हैं। तो और परीक्षार्थियों का ये भी मांग था कि आप बारह सौ अठारह अभ्यर्थियों का आप मेंस लीजिए, जो करना है करते रहिए, लेकिन इधर बावन सौ सॉरी बावन हज़ार कुछ स्टूडेंट जो है,
पर सरकार सरकार बारह सौ स्टूडेंटों को साथ क्यों लाकर पूरी फिर से पूरी बहाली को पूरी करनी चाहती है?
अब ये तो पता नहीं, ये तो उच्च स्तरीय जांच होगी तभी पता चलेगा कि 1218 अभ्यर्थियों में से कितने अभ्यर्थी हैं कि जायज़ हैं और कितने अभ्यर्थी हैं जो कि बैकडोर एंट्री से आए हैं, कितने हैं कि पैसा के बल पे आए हैं, ये तो बताना मुश्किल है, ये तो जांच के बाद ही पता चला। लेकिन आयोग ने जैसा कहा कि ये तकनीकी भूल के चलते हुआ कि वो आरक्षण में आते हैं और उनको जनरल कैटेगरी में कर दिया गया था, इस वजह से उनका रिजल्ट नहीं हुआ था। तो उसमें से आ, मुझे लगता है छः या सात परीक्षार्थियों ने मुझे फ़ोन किया है। तो जिन परीक्षार्थियों ने मुझे फ़ोन किया है वो लोग कैटेगरी में है, कोई ईबीसी में है, कोई बीसी कैटेगरी में है स्टूडेंट्स। तो उन लोगों ने कहा है कि हम जो है मेरे घर लेटर आया है कि आपका मुख्य परीक्षा का फॉर्म भराया जा रहा है, आप भर दीजिए फॉर्म। तो ये उन लोगों ने बताया है। तो अब क्या इसके पीछे, लेकिन 1218 में 1218 अभ्यर्थी सही होंगे मुझे तो ऐसा नहीं लगता। मुझे तो ज़रूर लगता है कि इसमें से 500, 600, 500, 7, 600, 700 जो भी हो, जरूर निश्चित रूप से ये पैसे का खेल होगा और फर्जीवाड़ा किया गया, बैकडोर एंट्री इसमें करवाया गया है, मुझे ऐसा लगता है। तो इसलिए इस पर एक निष्पक्ष जांच होनी चाहिए।
चलिए, ये बात कर रहे थे हम दिलीप जी से, तमाम बातें हम करते रहेंगे। BSSC का सात साल मामला हो चुका है, अभ्यर्थी काफ़ी इंतजार कर रहे हैं मगर सरकारें नहीं सुन रहे हैं। ये लोग आंदोलन और प्रदर्शन लगातार करते रहते हैं दिलीप जी, और भी ऐसे हजारों अभ्यर्थी सड़क पर आते रहते हैं। अब कब महाआंदोलन करिएगा या धरना प्रदर्शन या धरना?
अब तो BSSC ने जो कहा है नोटिस में, अगर उस पर वो अमल नहीं करती है तो उसके बाद हम लोग आमरण अनशन करेंगे ही। लेकिन हम तो इंतज़ार करना पड़ेगा ना, जब कह दिया कि नवंबर प्रथम सप्ताह में हम शुरू करेंगे तो अब इंतज़ार करते हैं कि नवंबर प्रथम सप्ताह में वो शुरू करे। नहीं शुरू करेगी BSSC, BSSC अगर नहीं शुरू करती है नवंबर प्रथम सप्ताह में, तब हम लोग आमरण अनशन करेंगे ही। लेकिन उससे पहले उसको रैंक लिस्ट भी जारी करना पड़ेगा, तो रैंक लिस्ट अक्टूबर में जारी करना पड़ेगा उसको, तभी तो काउंसलिंग होगा नवंबर प्रथम सप्ताह में। तो हम लोग देखते हैं कि BSSC क्या कर रही है।
चलिए, मैं अभी के लिए इतना ही कहूँगा, धन्यवाद कहूँगा और Jhakas Bharat देखते रहिए। BSSC का ये मुद्दा है, आठवें साल ये जा रहा है। हम देखते हैं कि ये बहाली आखिर कब तक पूरी होती है। मेरा नाम हुआ रविकांत। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा और फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा। धन्यवाद।